नमस्कार। Charak Samhita वाचन के एक सत्र की शुरुआत हम प्रार्थना से करेंगे। ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। दीर्घम् आयुष स्वास्थ्यं त्रिवर्गं चापि पुष्कलं सिद्धिं चानुत्तमां लोके प्राप्नोति विधिना पठन। आ, हमने अभी तक आ, जो पहला अध्याय है Charak Samhita Sootrasthan का उसमें हमने सूत्र क्रमांक सिक्सटी टू तक देखा था और पिछले बार हमने देखा था कि कैसे असाध्य विकारों को भी साधन नहीं होता और साध्य विकारों का साधन ये किस प्रकार से होता है। ये जो आखिरी के हमारे सूत्र के अर्थ के अंश थे वो हम देखे थे। इसके बाद अभी जो सूत्र क्रमांक सिक्सटी थ्री की दूसरी पंक्ति है उससे आगे विषय बदल जाता है और उससे आगे सही मायने में अगर हम ऐसा कहें कि भेषज चतुष्क की वर्णन शुरू होता है वो किस तरीके से? हम तो हमने एक बार पहले भी देखा था कि कैसे कारण प्रकरण, कार्य प्रकरण और फिर पहले चार अध्यायों का मिलाकर भेषज चतुष्क होता है। इन चारों अध्यायों का मिलाकर एक जो सामान्य विषय है जो भेषज है उसको जो इंट्रोडक्शन है और उसकी जो सही मायने में एक शुरुआत है वो हमें इस सूत्र के आगे से बहुत ही सुस्पष्ट तरीके से देखने के लिए मिलती है। और उसका जो शुरुआती अंश है जो कि आगे के दो तीन सूत्र है उसमें रसों के बारे में वर्णन आता है, षड रसों के बारे में वर्णन आता है। हमने देखा था कि कैसे गुण, फिर द्रव्य का गुण, द्रव्य के कर्म और फिर उसके बाद देश, काल इत्यादि बहुत सारे फैक्टर्स को साथ में लेकर हमें चिकित्सा करना आवश्यक होता है। लेकिन चिकित्सा के साधन के लिए जो मूलभूत तत्व, जो मूलभूत द्रव्य हमारे पास होता है और वो द्रव्य अपने गुणों से काम करता है, गुणों से कर्म करता है और इसलिए हम व्यवहार में भी द्रव्य, गुण, कर्म इस परिभाषा में ज्यादातर बातें करते हैं। उसमें भी हम जब भी द्रव्य के बारे में आयुर्वेद के परिप्रेक्ष्य में चर्चा करते हैं तो हम रस इस विषय पर ज्यादा उसमें वेटेज देते हैं और रस यानी कौन सा रसात्मक द्रव्य का उपयोग करना है ऐसा व्यवहार अधिकतर होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि रस ये भी एक गुण है। हमने देखा था कि कैसे विपरीत गुण ही इसमें गुण इस शब्द के द्वारा रस वीर्य विपाक इस सारे फैक्टर्स का समावेश होना आवश्यक है, ऐसा Chakrapani ने कहा था। तो रस ये भी गुणों का समूह दर्शाने वाली एक संकल्पना है और रस से सिर्फ टेस्ट इतना समझ में नहीं आता है, बल्कि उसके आगे चलकर एक गुणों का विशिष्ट समुदाय हमारे आंखों के सामने आता है और उसके बलबूते पे हम चिकित्सा आरंभ करना हमें संभव होता है। और इसीलिए जब द्रव्यों का आगे वर्णन करना है तो उसमें पहला वर्णन ये रस इस संकल्पना का आता है जो आज हम देखने वाले हैं। देखिए, सूत्र क्रमांक 63 की दूसरी पंक्ति जो है, वो क्या है? भूयश्चातो यथा द्रव्यम गुण कर्माणि वक्ष्यते। ये भूयः च अतः यथा द्रव्यम गुण कर्माणि वक्ष्यते। इसमें इसके जो पहले तीन शब्द है, उनका संधि किया गया है, भूयः च अतः। भूयः इसका अर्थ है कि पुनः या बहुत, यानी फिर एक बार या विस्तार से, ज़्यादा एलेबोरेट मैनर में। ऐसे दोनों अर्थ इस भूय के देखने के लिए मिलते हैं और दोनों अर्थों का संयोग करके इसका हम वाक्य का अर्थ यहाँ पे हम देख सकते हैं। च का अर्थ हम सबको पता है कि और या एंड ऐसा हम देखते हैं। अतः इसका भी अर्थ हमने एकदम शुरुआत में जब हमने अध्याय पढ़ना शुरू किया था तो देखा था कि हेत्वर्थ है, यानी किसी विशिष्ट हेतु से किसी नए विषय को शुरुआत करना, तब हम देखते हैं कि अथा तो तो अथ अतः ऐसा आ, हर अध्याय के पहले हमें देखने के लिए मिलता है। तो ये अतः भी उसी अर्थ से यहाँ पे आया है कि अब ये कोई नए विषय को विस्तार से कहने की शुरुआत है, ये हमें यहाँ पे दर्शाता है। और यथा द्रव्यम यथा द्रव्यम द्रव्य कौन से? तो टीकाकार कहते हैं कि अन्न पानादि जो आगे द्रव्य देखने के लिए मिलने वाले हैं, उसमें आहार हो गए, पान के द्रव्य होंगे, औषधियाँ होंगी, ये सारे द्रव्य यथा द्रव्य द्रव्य के अनुसार क्या गुण कर्माणि वक्ष्यते। तो जो वक्ष्यते ये भविष्य काल है, वो कहेंगे, आगे कहा जाएगा, ये बताया जाएगा, इस अर्थ का क्रियापद है। तो क्या बताया जाएगा आगे जाके? तो गुण कर्माणि, तो जो प्रतिपाद्य मुख्य विषय है आगे जाके, वो गुण कर्म है। किसके गुण कर्म है? अलग अलग द्रव्यों के गुण कर्म है। और गुण कर्म इसका अर्थ दो प्रकार से लेते हैं, एक तो गुण और कर्म या गुणों के कर्म। गुणों के कर्म क्यों? क्योंकि कर्म करने के लिए गुणों की आवश्यकता होती है। हम देखा था पिछले सत्र में भी कि जैसे वृक्ष गुण ये शोषण कर्म करेगा, शीत गुण ये स्तंभन कर्म करेगा, तो दोनों अर्थ इसके हम यहाँ पे ले सकते हैं। तो इन नटशेल ये यहाँ पे आगे के पूरे विषय की एक बहुत ही संक्षेप में प्रस्तावना कर रहे हैं कि हम इसके आगे क्या कहने जा रहे हैं, क्या कहने जा रहे हैं। तो अब इसके आगे फिर एक बार विस्तार से द्रव्यों के अनुसार गुण कर्मों का वर्णन करेंगे। फिर एक बार क्यों? फिर एक बार क्योंकि इसके पहले उन्होंने गुण यानी क्या, कर्म यानी क्या, इसका एक बार वर्णन करके हुआ है। और विस्तार से क्यों? क्योंकि इसके पहले ये जो वर्णन था वो बहुत ही संक्षेप में था, कंसेप्चुअल था, लक्षणात्मक रीत्या था। अब इसके जाके, इसके आगे जाके सही में अब बहुत सारे अलग अलग द्रव्य लेकर उनके गुणों का, उनके कर्मों का विस्तार पूर्वक वर्णन होने वाला है। जो हमें पता है कि इसी चतुष्क में देखिए, इसी अध्याय में आगे जाके क्षीर वर्ग होगा, मूत्र वर्ग होगा, शोधन वृक्ष होंगे, या दूसरे अध्याय में जो अंत परिमार्जन के द्रव्य है, वमन विरेचन, बस्ती, इसके द्रव्य का उल्लेख आया है। उसके आगे जाके फिर हमें बहि परिमार्जन द्रव्य का उल्लेख मिलता है। उसके आगे जाके हमें चतुष्कों का वर्णन मिलता है, महाचतुष्कों का। फिर ये तो चतुष्क पूरा होने के बाद भी आगे जाके अन्य पाँच चतुष्क है, उसमें विस्तारित रूप से हमें ये सारा वर्णन मिलता है। तो अभी इसके आगे पूरे संहिता में Gangadhar जी तो कहते हैं कि पूरे तंत्र में ही हमें अभी यह प्रतिज्ञा का समावेश, इस तंत्र को समाविष्ट करना है कि चिकित्सा में विमान स्थान में जगह जगह पे अभी आपको ये विस्तार देखने के लिए मिलेगा कि कोई द्रव्य है और उसके गुण कर्मों का वर्णन आगे जाके आने वाला है। तो कंसेप्चुअल जो पार्ट है गुण कर्म का वो संक्षेप में यहाँ पे कह के हुआ है इसके पहले, अभी इसका विस्तार हमें आगे देखना है। ये कहने के बाद जो आगे का सूत्र आता है वो किसके बारे में है? तो वो रस के बारे में है। देखिएगा, रसनार्थो रसस्तस्य द्रव्यम आपः क्षितिस्तथा निर्वृत्तौ च विशेषे च प्रत्ययाः खादयस्त्रयः। तो इसको हम पहले ब्रेक डाउन करेंगे। ये एक दो पंक्तियाँ कहना चाहूँगा इस सूत्र के बारे में कि इसमें Chakrapani ने ही दो अलग अलग प्रकार की टीकाएँ की है, दो अलग अलग एंगल से, और Gangadhar का अप्रोच और थोड़ा अलग है। तो जो दो टीकाकारों के बारे में जो टीकाओं का वर्णन यहाँ पे मैंने अध्ययन करने का प्रयास किया, उसमें कुल मिलाकर तीन अलग अलग मत कि किस प्रकार से इस सूत्र में जो शब्दों की रचना है उसका उपयोग अर्थ लगाने के लिए करना है, वो हमें देखने के लिए मिला। और इसलिए अगर तीनों के तीनों पक्ष मैं आपके सामने रखूं तो शायद कंफ्यूजन ही बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पे जो मेरी समझ में आया हुआ सरल और ज्यादा मुझे कन्विंसिंग लगा वो पक्ष आपके सामने रखूँगा कि किस प्रकार से हम इस सूत्र का अर्थ लगाएँगे और जो सुनने से काफी हद तक लॉजिकल भी लगता है। ठीक है, तो इस सूत्र का जो विस्तार है वो काफी हद तक हो सकता है, इसलिए मैं इस सूत्र के एज यूजुअल थोड़े टुकड़े टुकड़े करके आपके सामने रखूँगा और हम इसके पहले अर्थ जो है उसको हम ऐसे टुकड़ों में समझने की प्रयास करेंगे। तो देखो, सबसे पहला जो चरण है रसनार्थः रसः तस्य, तो इसमें भी रसनार्थः रसः ये दो जो शब्द है उसका अर्थ हम देखेंगे। रसनार्थः रसः यानी रसना यानी जिह्वा, हम सबको पता है कि हम रसनेन्द्रिय ऐसा हम इंद्रियों का उल्लेख करते हैं जो जिह्वा इस अवयव के आश्रित रहता है। तो यहाँ पे उन्होंने वो कहा है कि जो रसना यानी जिह्वा द्वारा ग्राह्य विषय है, यानी अर्थ यानी विषय, शब्द, स्पर्श, रूप, रसगंध, इनको हमारे संहिता में अर्थ विषय कहा है, ये बात हम सबको पता है। तो जिह्वा के द्वारा जिस विषय का ग्रहण किया जाता है उसको रस कहना है। ऐसे एक अत्यंत सिंपल लेकिन स्पष्ट परिभाषा यहाँ पे वो शुरुआत में ही कर देते हैं। तो ये जब हम पढ़ते हैं तो हमें ये समझ में आता है कि आगे का जो वर्णन है वो रस के बारे में है और इसलिए इस सूत्र को Chakrapani जी कहते हैं कि ये रस का लक्षण है। This is the sutra meant to character to mention the characteristics of the concept of rasa. और गुणों का वर्णन रस के अनुसार किया जाता है, इसलिए गुणों के पहले भी रस का यहाँ पे उन्होंने विस्तार से वर्णन किया है कि अगर हम रसों को समझे तो उस द्रव्य के गुणों को समझना भी प्रायः बहुत आसान, सरल, सुलभ हो जाता है। और इसलिए यहाँ पे रसों का लक्षण यानी the different characteristics of the concept of rasa, वो इस सूत्र में हमें कहेंगे। तो रसना के द्वारा, जिह्वा के द्वारा ग्रहण किया जाने वाला विषय या अर्थ, उसको यहाँ पे रस कहना है, ऐसा वो शुरुआत में ही उसकी परिभाषा करते हैं। अभी उसके आगे की पंक्ति देखिए, तस्य द्रव्यम आपः क्षितिस्तथा। तो उसका अगर हम अन्वय करें तो एक ही बदलाव करना पड़ता है कि तस्य द्रव्यम आपः तथा क्षिति ही, उसका किसका, रस का। तस्य, ये हमें अभी तक बहुत बार देखा है कि षष्ठी विभक्ति है। तस्य मतलब उसका, तो उसका ये सर्वनाम हुआ, तो उसका यानी किसका, तो रस का। रस का क्या, द्रव्यम। द्रव्यम की टीका करते हुए Chakrapani कहते हैं कि आधार कारणम, यानी रस इसका आधार कारण कौन है, द्रव्य कौन है, क्योंकि हमें पता है कि गुण ये हमेशा द्रव्य के आश्रय से रहता है और रस ये भी एक प्रकार का गुण ही है। तो द्रव्य के आश्रय से रहने वाला जो रस है, लेकिन उसके लिए कोई विशिष्ट आधार कारण लगता है और वो है आपहा। आपहा यानी जल महाभूत। तो रस का आश्रय जल महाभूत है, ये एक पहली संकल्पना वो यहाँ पे हमारे सामने रखते हैं। और ये तथ्य हम सबको बिल्कुल पता होगा, हम प्रथम वर्ष से ये बात सुनते आते हैं, इसके बारे में कभी ज्यादा हम आ, कभी चर्चा नहीं करते, विवेचन नहीं करते, क्योंकि उतना विस्तार ग्रंथों में भी देखने के लिए मिलता नहीं है। इसका विस्तार हमें वैशेषिक दर्शन वगैरह ग्रंथों में देखने के लिए मिलता है, लेकिन यहाँ पे उन्होंने ये बात बहुत ही सुस्पष्ट तरीके से रखी है कि रस इसका जो आधार कारण है, आश्रय है, वो है आप। क्योंकि अगर आपने याद किया तो शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये क्रमशः जो एक एक मुख्य अर्थ है, गुण है, वो आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी क्रमशः इनके आश्रयभूत रहते हैं। इनके वो क्रमशः एक्सक्लूसिव गुण है जो पहली बार इनमें देखे जाते हैं।
और इसके बाद क्या उन्होंने कहा है, इसी वाक्य का एक्सटेंशन करते हुए तथा क्षिति ही, तथा ये जो एक अव्यय है, एक जो शब्द है, उसका उपयोग किस अर्थ से करते हैं? उसी प्रकार से एंड ऑल्सो इस अर्थ से उसका उपयोग करते हैं। तो तथा यानी इसके साथ साथ उसी प्रकार से पृथ्वी पृथ्वी क्या है? तो पृथ्वी भी तस्य द्रव्यम, यानी उस रस का जो आधार कारण है वो पृथ्वी भी है, ऐसा उन्होंने वहाँ पे कहा है। ये संकल्पना यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी है कि वो क्या कहते हैं कि जिस प्रकार आप, ये उसका मूलभूत कारण है, उसी प्रकार पृथ्वी भी रस का आधार द्रव्य है, उसका आश्रय है। तो इसका थोड़ा विस्तार हम संकल्पना का आगे जाके देखेंगे कि देखो, पृथ्वी महाभूत ये जल महाभूत से बाद ही बनता है, ये हम सबको पता है। अगर आप सुश्रुत का वर्णन देखें तो ये स्पष्ट रूप से देखने के लिए मिलता है कि पूर्व पूर्व अनुप्रवेश, ये संकल्पना महाभूत के उत्पत्ति में हमारे यहाँ पे उन्होंने वर्णित की है कि जैसे आकाश ये वायु में प्रविष्ट होता है, वायु ये अग्नि में प्रविष्ट होता है, अग्नि ये जल में प्रविष्ट होता है और जल के गुण ये पृथ्वी में प्रविष्ट होते हैं। और इसलिए हम देखते हैं कि आकाश ये एक गुणात्मक है, सिर्फ़ शब्द गुण है। वायु में शब्द स्पर्श दोनों गुण आते हैं, स्पर्श गुण पहली बार आता है, लेकिन शब्द गुण का अनुवर्तन होता है क्योंकि उसमें आकाश का अंश होता है। इसी तरीके से जो सबसे अंत में पृथ्वी महाभूत है, उसमें भी जल के सारे जो जल का और उसके पहले के महाभूतों का गुण और उसके खुद का गंध गुण ये उत्पन्न होता है, अभिव्यक्त होता है और इसलिए पृथ्वी महाभूत में भी रस ये गुण पाया जाता है। तो क्या समझे हम? तो जल और पृथ्वी ये दो महाभूत ऐसे हैं कि उनमें मूलतः रस महाभूत की उपस्थिति होती है। ओरिजिनली वो जल में होती है, लेकिन क्रमशः वो पृथ्वी महाभूत में भी आती है। इसलिए Chakrapani जी कहते हैं कि जिह्वा का विषय रस है, उसका आधार द्रव्य जल है और पृथ्वी भी है। तो पृथ्वी का उल्लेख उन्होंने दूसरी बार किया है, सेकंड किया है, और इसलिए वो टीकाकार में कहते, टीका में कहते हैं कि पृथ्वी ये उसका सेकेंडरी आश्रय है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी पृथ्वी में उस रस गुण का ये अभिव्यक्ति है वो जल महाभूत की वजह से हुई है। ओरिजिनलिटी किसमें है? जल में है। जल से वो पृथ्वी में आ चुकी है, एंटर हुई है, इसलिए पृथ्वी बिकम्स द सेकेंडरी आश्रय, सेकेंडरी आधार द्रव्य, the main, the original आधार द्रव्य इज़ जल। तो इसलिए वो क्रम भी बहुत ज़रूरी है कि जैसे आप क्षितिज तथा कि बेसिकली उसका मूलभूत द्रव्य आप है और उसके साथ साथ पृथ्वी भी है। That underlines the secondary nature, अमुख्यता ऑफ़ पृथ्वी महाभूत। ठीक है, अभी इतना समझने के बाद हम आगे चलेंगे दूसरे पंक्ति की तरफ़। निर्वृत्तौ च विशेषे च प्रत्ययाः खादयस्त्रयः।
निर्वृत्त निर्वृत्ति। निर्वृत्ति इसका शब्दशः अर्थ क्या है? अभिव्यक्ति होना to get express to get exhibited इस प्रकार का। तो निर्वृत्ति के लिए यानी अभिव्यक्ति होने के लिए ये सप्तमी विभक्ति है। ये जो दो शब्द है ना, निर्वृत्त और विशेष, ये दोनों सप्तमी विभक्ति के हैं। तो निर्वृत्ति के लिए या निवृत्ति के समय, निर्वृत्ति के समय मतलब जब रसों की अभिव्यक्ति होनी हो। देखिए, रस ये मूलतः जल के आप आप महाभूत के आश्रित होते हैं, लेकिन जब तक वो पांचभौतिक द्रव्यों में उपस्थित नहीं होंगे, तब तक हम उसका ग्रहण नहीं कर पाएँगे, क्योंकि सिर्फ़ जल, सिर्फ़ पृथ्वी महाभूत, सिर्फ़ वायु महाभूत, इनके द्रव्यों का उपस्थिति, ये मनुष्य के द्वारा इनका परसेप्शन होना यह असंभव है। तो हमारा जो भी व्यवहार होता है, वो सारे पांचभौतिक द्रव्यों से ही होता है। हम उसको आप पार्थिव क्यों कहते हैं? तो हम उसको व्यपदेशस्तु भूयसा इस न्याय से कहते हैं कि उन पाँच जो भी महाभूत प्रिडोमिनेंट है, उसको हम उस महाभूत के नाम से बुलाते हैं। तो ये तथ्य हम समझ लिए हमने पहले कि जो एकल एकल महाभूत है, पंचीकरण से पहले, एक साथ आने से पहले, आप पृथ्वी, वो इस रस के मूलभूत द्रव्य है, आधारभूत द्रव्य है, लेकिन उसके आगे जाकर अगर उनसे हमारी सृष्टि के द्रव्य बनना आवश्यक है तो उनको एक साथ आना पड़ेगा, उनको पंचीकरण करना आवश्यक होगा। और इसलिए जब ये पाँच महाभूत साथ में आएँगे, तभी हम उनका रसों का ग्रहण कर पाएँगे। और एक बात यहाँ पे ध्यान में रखना ज़रूरी है कि हम जो मनुष्य है, हमारी जो आसपास की सृष्टि है, वो पार्थिव लोक है। ऐसे अलग अलग लोक उपस्थित है, ऐसा वर्णन देखने के लिए मिलता है कि आप्य लोक, वायव्य लोक एंड सो ऑन लेकिन हम जिस पृथ्वी मंडल पे रहते हैं, जो हमारे आसपास का पूरा निसर्ग है, नेचर है, वो पार्थिव सृष्टि है। तो इसका उल्लेख हमें इनडायरेक्टली Charak Sootrasthan तीस में भी देखने के, छब्बीस में भी देखने के लिए मिलता है, सूत्र क्रमांक उनचालीस। वहाँ पे क्या लिखा है? आप अंतरिक्ष प्रभवाहा। जो बारिश आने से पहले आप महाभूत रहता है, वो उत्पन्न कहाँ पे होता है? अंतरिक्ष में उत्पन्न होता है, आकाश में उत्पन्न होता है। और वहाँ से जब बारिश आती है when it rains तो वो जल महाभूत नीचे गिरते गिरते अनेक सारे महाभूतों के संपर्क में आता है। लेकिन जब तक वो पृथ्वी पे नहीं गिरता और वहाँ से स्थावर, जांगम इन प्रकार के भूतों में प्रविष्ट नहीं होता, तब तक उस रस का कोई विशिष्ट उस जल महाभूत को कोई विशिष्ट रस का निर्वृत्ति या अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। यानी जब तक वो अंतरिक्ष में स्थित जो पानी पानी कहने से अच्छा वो जल महाभूत है, वो सृष्टि के पृथ्वी पे गिरकर वहाँ से स्थावर जांगम महाभूतों के अंदर जाता नहीं, तब तक उसके अंदर का कोई भी रस ये व्यक्त नहीं होगा। एक बात हम सबको ज्ञात होगी कि ये जो अंतरिक्ष जल है, जो अभी तक बारिश के द्वारा अभी तक नीचे गिरना शुरू नहीं हुआ, प्रारंभ नहीं हुआ, उसका रस ये षड रसात्मक अव्यक्त रस होता है। इसके संदर्भ हमारे ग्रंथ में स्पष्ट तरीके से है। तो ये षड रसात्मक लेकिन अव्यक्त रस वाला जो जल है, वो जब अंतरिक्ष से पृथ्वी की ओर गिरने लगता है, गिरता है और फिर उसके बाद इन प्राणी मात्रा में प्रविष्ट होता है, तब जाकर उसका कोई एक रस अभिव्यक्त होता है। तो इसके लिए स्थावर जांगम ये जो महा भूत विशेष है, ये जो चराचर में जो एग्जिस्ट करते हैं, वो कैसे हैं? वो पार्थिव शरीर वाले हैं। और इसीलिए जो इसका एक अर्थ लिया जाता है कि रसों की निर्वृत्ति के लिए, यानी रसों के अभिव्यक्ति के लिए क्षितिज तथा ये ऊपर के जो, जो शब्द है उनका अनुवर्तन नीचे करना है, यानी निर्वृत्त क्षिति ही अभिव्यक्ति के लिए क्षिति यानी पृथ्वी का होना यह आवश्यक है। क्षिति इस शब्द का अर्थ है पृथ्वी महाभूत। और एक टीकाकार ने क्या उसका विकल्प लिया है कि निर्वृत्ति के लिए आप क्षिति तथा दोनों की आवश्यकता होती है। किस प्रकार से? देखो तो रस ये जो कंसेप्ट है, ये जो संकल्पना है, उसका जो योनि है या उसका आधार द्रव्य है वो तो जल है और उसके साथ साथ पृथ्वी भी है, लेकिन उसके जो छह रसों में अभिव्यक्ति होना आवश्यक है, जैसे कि मधुर द्रव्य है, उसमें फिर एक बार आप और पृथ्वी इनका प्राधान्य होने की आवश्यकता होती है। तो सारे रसों का जो आधार द्रव्य है वो जल है, पृथ्वी है, लेकिन सारे रसों में मधुरत्व होता है क्या? बिल्कुल नहीं। हमें कटुत्व भी देखने के लिए मिलता है, तिक्तत्व भी देखने के लिए मिलता है, और फिर एक बार मधुर द्रव्य में आप और पृथ्वी इनका भी डोमिनेंस देखने के लिए मिलता है। तो इसका अर्थ ऐसा है कि आप और पृथ्वी ये ना ही सिर्फ उसके मधुर द्रव्य है, तो जब ना ही उसके आधार द्रव्य है, लेकिन जब मधुर रस की व्यक्ति करने की आ, समय आ जाता है तो भी उनका काम देखने के लिए मिलता है। और इसीलिए आप और पृथ्वी महाभूत ये उन रसों के निर्वृत्ति कारण भी है, उनके अभिव्यक्ति कारण भी है। ठीक है, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड विषय है, इसलिए मैंने यहाँ पे बहुत ही संक्षेप में आपके सामने रख रहा हूँ। इसके आगे जाके भी थोड़ा विस्तार ये टीकाकार ने किया है, लेकिन मैं उसका यहाँ पे उल्लेख ज्यादा करूंगा नहीं। तो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, निर्वृत्त निर्वृत्त उच यानी इस रस की अभिव्यक्ति के लिए यह रस ये मनुष्य को या प्राणी मात्रों को परसीव हो, इसके लिए दो मत मतांतर आए हैं कि सिर्फ पृथ्वी का रोल होता है, क्योंकि जब बारिश के बाद जो पानी शरीर में प्रविष्ट होता है तो भी उसकी अभिव्यक्ति होती है, या उसके लिए पृथ्वी और जल दोनों की आवश्यकता होती है, क्योंकि आगे जाके मधुर रस में हमें देखने के लिए मिलता है कि फिर एक बार वहां पे पृथ्वी और आप इन महाभूतों का आधिक्य होना आवश्यक होता है। तो ये दो मत मतांतर है निर्वृत्त उच्च इस परिवार इस वर्णन के। और उसके बाद इस सूत्र का जो आखिरी पार्ट आता है वो है विशेषेच प्रत्ययाः खादयाः त्रयः। अब देखो, ये थर्ड स्टेज है। फ़र्स्ट स्टेज क्या थी कि द्रव्य रस की उत्पत्ति के लिए या रस के एग्जिस्टेंस के लिए किसी आधार द्रव्य की आवश्यकता है। दूसरा, उसकी निर्वृत्ति के लिए, उसकी अभिव्यक्ति के लिए किसी की आवश्यकता है। और तीसरा, उसके विशेष के लिए। विशेष यानी क्या? सम डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर्स तो हमें पता है कि कुल मिलाकर रस छह है, षड रस। तो षड रसों में अलग अलग रसों के अलग अलग परसीव होने के लिए हमने, अगर आपको याद होगा तो विशेष का एक ये देखा था कैरेक्टरिस्टिक जब हम सामान्य विशेष पढ़ रहे थे, पृथक वकृत, यानी अलग अलग महसूस होना। तो वैसे रस ये अलग अलग महसूस कब होते हैं? जब वो छह हो जाएँगे तब। तो ये छह मधुरादि रसों को विशेष ऐसा कहा गया है और ये मधुरादि छह रसों का विशेषत्व आने के लिए सिर्फ़ आप और पृथ्वी महाभूत काफ़ी नहीं होते, हमें उसके लिए ख यानी आकाश इत्यादि तीन महाभूतों की भी आवश्यकता होती है। तो आकाश, वायु और अग्नि, ये तीन महाभूत भी, ये तीन महाभूत इन रसों के विशेष के लिए, यानी रसों को अलग अलग करने के लिए अलग अलग छह संख्या करने के लिए प्रत्यय होते हैं। प्रत्यय का अर्थ है हेतुभूत होते हैं, कारणीभूत होते हैं। ठीक है? तो इसका अर्थ क्या हुआ कि मधुर इत्यादि रस अलग अलग होने के पीछे यह तीन महाभूत कारणीभूत होते हैं। ये कौन से महाभूत है? तो आकाश, वायु और अग्नि। तो कुल मिलाकर हमने इसका अगर अर्थ देखना चाहा तो क्या मिलेगा? तो रसनार्था रसः, यानी जो जिह्वा के द्वारा ग्राह्य विषय है उसको रस कहना है। उसका द्रव्य मुख्यत्वे कौन है? तो उसका आधार द्रव्य या आधार कारण या मुख्यत्वे जल है, और उसके साथ साथ पृथ्वी भी है, क्षिति भी है। निर्वृत्त यानी उसकी अभिव्यक्ति के लिए वो हमारे जिह्वा के द्वारा उसका ग्रहण होने के लिए उसको किसी पार्थिव द्रव्य में आना आवश्यक होता है, या उसका एक मतमतांतर ऐसा था कि उसको पृथ्वी और जल दोनों की आवश्यकता फिर एक बार होती है, और फिर उसको मधुर, अम्ल, लवण इत्यादि छह रसों में विभाजित होने के लिए और तीन जो महाभूत है उनकी भी आवश्यकता होती है। वो तीन महाभूत कौन से हैं? वो है आकाश, वायु और अग्नि। और जैसे कि हम आगे जाके देखते हैं कि तिक्त रस में आकाश और वायु है, कटु रस में वायु और अग्नि है, इनकी भूमिका ये अहम होती है। और जब ये इसमें कोई रोल उसमें अदा करते हैं तो हमें अलग अलग रस उत्पन्न हुए देखने के लिए मिलते हैं। और इस, इस, इस तरीके से जो सफ़र है कि जो अव्यक्त रस है जल महाभूत का, वहाँ से लेकर षड रस, ये सफ़र यहाँ पे संपूर्ण होता है।
तो ये सारा जो क्रक्स था, ये इस सूत्र का था, सूत्र क्रमांक 64 अभी इसके आगे जाके जो दो सूत्र है, बहुत ही सरल स्पष्ट है, वो भी हम आगे जाके देखेंगे कि देखो, सूत्र क्रमांक पैंसठ स्वादुरम्लोथ लवणः कटुकस्तिक्त एवच कषायश्चेति षटकोयम रसानाम संग्रह स्मृतः। अभी तक हमने बहुत सारे संग्रह देखे, आपको याद होगा तो। दोष संग्रह देखा था पहले अध्याय में, हमने हेतु संग्रह देखा था तो इसी प्रकार से यहाँ पे रस संग्रह, इसका वर्णन आया है। क्या है वर्णन देखो? स्वादु अम्लः अथ लवणः कटुकः तिक्तः एव च कषायः च इति षट्कः अयम रसानाम संग्रह स्मृतः। तो ये बहुत ही सरल इसका अर्थ है। जो स्वादु स्वादु यानी मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त और कषाय, ये इति यानी यहाँ पे संपूर्ण हुए, यहाँ पे पूर्ण हुए। इस प्रकार से जो छह षटका है यानी क्या? छह, ऐसे छह रसों का संग्रह ये स्मरण किया जाता है, ऐसा माना जाता है। अब यहाँ पे बाकी तो चर्चा के लिए इसमें कोई बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड एस्पेक्ट नहीं है, लेकिन एक दो जो टीकाकरों के उपयुक्त अंश है उसका मैं यहाँ पे उल्लेख करूँगा। फिर एक बार Chakrapani जी यहाँ पे क्रम के बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं कि बार बार वो मधुर रस के बारे में पहले उल्लेख क्यों करते हैं? यहाँ पे भी रसों का वर्णन जब पहली बार यहाँ पे इस संहिता में आया है, इस सूत्र में, तब भी उन्होंने सबसे पहले वर्णन किस रस का किया है? तो मधुर रस का किया है, स्वादु का किया है। तो ये क्यों? तो सर्व प्राणी नाम इष्टत्वात् आदौ मधुरा उक्तः। ये रस ऐसा है कि सारे प्राणी मात्रों के लिए वो इष्ट है, वो प्रिय है और वो आवश्यक भी है, क्योंकि आजन्म सात्म्यात कुरुते, ऐसा वर्णन भी हमें देखने के लिए मिलता है। मनुष्यों में भी आजन्म सात्म्य, जन्म से ही मधुर रस सात्म्य होता है और उसके साथ साथ वो प्रायः सारे प्राणी मात्रों को पसंद भी होता है, उसकी रुचि भी होती है और इसलिए उसकी आवश्यकता और उसकी रुचि ये सारे अन्य रसों से ज्यादा होने के वजह से उसका उल्लेख क्रम में पहला किया जाता है। और उसके बाद फिर जो एक दूसरी टीका का अंश आता है कि एक बार उन्होंने स्वादु, अम्लहा ऐसे अलग अलग छह रस उन्होंने उल्लेखित किए, तो हम गिन पा, हम उनको सही रूप से गिन पाएंगे, we can easily count them. तो ऐसा होने के बावजूद उन्होंने षट कहा, इसी छह संख्या इसका उल्लेख क्यों किया? तो संख्याकरण करने के पीछे का जो हेतु है वो ये कहते हैं कि सप्त इत्यादि जो अन्य मत है, आगे जाके आप अगर देखेंगे जो एक परिभाषा आई, परि, संध्या संभाषा आई है कि रसों की संख्या कितनी होती है, वो आगे जाके आप देखेंगे कि आत्रेय भद्रक आप्पीय इस अध्याय में आपको देखने के लिए मिलती है। तो वहां पे अलग अलग मत मतांतर आए हैं कि कैसे रस दो ही है, एक ही है, सात है और सो ऑन। तो उसका निषेध करने के लिए पहले ही वो कहते हैं कि इस प्रकार से छह ही रस है, सात पांच चार ऐसे अन्य कोई विकल्पों का संभव ही होता नहीं है तो अन्य मत निषेध करने के लिए उन्होंने छह इस शब्द का उल्लेख यहाँ पे स्पष्ट रूप से किया है। तो षट कहा, यानी छह, अयम रसानाम संग्रह। इस प्रकार से ये रसों का संग्रह है। संग्रह, इसका अर्थ हमने पहली बार बहुत बार देखा है। इन शॉर्ट तो रस, ये इन शॉर्ट यानी क्या? कि आगे जाके आप देखोगे तो जो रसों के अध्याय है, अत्रे भद्र इत्यादि, उसमें हमें रसों के संसर्ग भेद से संयोग रसों के छप्पन, सत्तावन होते हैं, त्रिसष्ट उसकी कल्पनाएँ होती है तो रसों का विस्तार हम बहुत कर सकते हैं। और ये भी हमें संदर्भ देखने के लिए मिलता है कि तारतम्य, यानी मधुरतर, मधुरतम, अम्लतर, अम्लतम, इस प्रकार के परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन ये अनंत हो सकते हैं। और इसीलिए इन शॉर्ट कितने रस है? तो इन शॉर्ट छह रस है। वो कौन से है? तो मधुर, अम्ल इत्यादि छह है। इस प्रकार का एक बहुत ही स्पेसिफिक और शॉर्ट वर्णन हमें इस सूत्र में देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे उन्होंने छह रस कौन से हैं इसका निर्देश इस सूत्र में किया है और इसके ही रसों का जो प्रधान उपयुक्तता है हमारे चिकित्सा में, वो यहाँ पे वो हमारे सामने रख रहे हैं इसके आगे के सूत्र से। क्या है सूत्र में इसके आगे के सूत्र क्रमांक 66 स्वाद्वम्ल लवणा वायुम कषाय स्वादु तिक्तकाः जयंती पित्तम श्लेष्माणम कटु कषाय तिक्तकाः। तो इसका तो जो अर्थ है बहुत ही सरल है। देखिए यहाँ पे मैंने जो जो शब्द ये गुलाबी रंग से अंडरलाइन किए हैं वो सारे करता है। जो जो शब्द मैंने हरे रंग से अंडरलाइन किए हैं वो कर्म है। और इन सब का मिलाकर उन्होंने कॉमन सामान्य क्रियापद दिया है जो है जयंती। जयंती मतलब जीतना, जय प्राप्त करना, टू विन। तो स्वादु अम्ल लवणाः वायुम जयंती, यानी स्वादु अम्ल लवण ये रस ये वायु को जीतते हैं। यानी वायु अगर ज्यादा हो तो उसको कम करेंगे, वायु का ह्रास करेंगे। और इसी ये जो जयंती क्रियापद है ये हमें बाकी भी दो जो अलग अलग रचना है उनको वहां पे हमें लगाना आवश्यक होता है। जैसे कि कषाय स्वादु तिक्तकाः पित्तम जयंती, यानी कषाय स्वादु तिक्तक ये रस ये पित्त को जय, पित्त पे जय स्थापन कर, पित्त को जीत के लेते हैं, पित्त पे जय प्रस्थापित करते हैं। और कषाय कटु तिक्तकाः श्लेष्माणम जयंती, कषाय कटु तिक्त ये रस कफ पे विजय प्राप्त करते हैं। अभी देखिए गौर से, एक छोटा ग्रामेटिकल एस्पेक्ट यहाँ पे आपके सामने रखता हूँ जो बहुत ही समझने में आसान है। हमने शुरुआती कुछ सूत्रों में भी देखा था इसको कि स्वादु अम्ल लवणाः, ये क्या हुआ, ये प्रथम विभक्ति हुई और उसका भी बहुवचन हुआ। बहुवचन क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीन चीजें हैं, मधुर है, अम्ल है और लवण है, उनका समास किया है। और इसीलिए यहाँ पे लवणाहा, जैसे देवाः देवौ देवाः प्रथमा, वैसे स्वादु अम्ल लवणाः ये प्रथम विभक्ति बहुवचन हुआ। यहाँ पे कर्ता ये प्रथम विभक्ति बहुवचन में है। देखो कषाय स्वादु तिक्तकाः, कषाय कटु तिक्तकाः। क्यों? क्योंकि ये है, ये एक्टिव वॉइस है, जिसको हम कर्तरी कहते हैं कि मैं सत्र में Charak Samhita का वाचन कर रहा हूँ या मैं सत्र में अध्यापन कर रहा हूँ। ये क्या हुआ? ये कर्तरी हुआ और एक्टिव वॉइस हुआ। कर्मणि कैसे होता है कि मेरे द्वारा Charak Samhita का वाचन किया जा रहा है, मेरे द्वारा सत्र में अध्यापन किया जा रहा है, ये हुआ कर्मणि या पैसिव वॉइस। तो यहाँ पे उन्होंने कर्तरी प्रयोग किया है वाक्य का। तो यहाँ पे कर्ता जो होता है वो प्रथम विभक्ति में होता है। मैं Charak Samhita का वाचन कर रहा हूं, इसमें मैं ये प्रथम विभक्ति हुई। उसी तरीके से यहाँ पे जो रसों का वर्णन है वो प्रथम विभक्ति में हुआ। कर्म कौन सी विभक्ति में होता है? कर्म ये द्वितीय विभक्ति में होता है। जैसे देखो वायुम देवम जैसे, देवम जैसे वायुम, पित्तम, श्लेष्माणम, ये सारे द्वितीय विभक्ति में हुए। तो ये कर्म स्वरूप है, उनका उल्लेख द्वितीय में आता है। तो कर्ता प्रथम विभक्ति में, कर्म द्वितीय विभक्ति में, ऐसी जब रचना हो तो वो रूप कर्तरी रूप होता है। और उसका क्रियापद क्या है? जयंती। जयंती इसका मूलभूत क्रिया धातु कौन सा है? तो जय, यानी विजय प्राप्त करना, टू विन। लेकिन जयंती ये भी क्या हुआ? ये भी बहुवचन हुआ। जयंती ये बहुवचन क्यों हुआ? क्योंकि इसका कर्ता बहुवचन में है। तो कर्तरी में क्या होता है? एक्टिव वॉइस में जो भी क्रियापद है वो कर्ता के अनुरूप चलता है और कर्मणि में क्रियापद ये कर्म के अनुरूप चलता है। यहाँ पे स्वादु अम्ल लवणाः, कषाय स्वादु तिक्तकाः, ये सारे क्या है? ये सारे कर्ता बहुवचन में है और इसलिए क्रियापद को भी बहुवचन में किया है जयंती। और इस प्रकार से जो तीन वाक्य तैयार होते हैं, स्वादम्ल लवणाः वायुम जयंती, कषाय स्वादु तिक्तकाः पित्तम जयंती और कषाय कटु तिक्तकाः श्लेष्माणम जयंती। और इसके अर्थ बहुत सरल है जो हमने अभी अभी देखे। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पे जो पहले अध्याय में रस का संक्षेपतः और अ, संकल्पना का वर्णन आता है वो यहाँ पे संपूर्ण होता है। इसके आगे जो सूत्र है उसमें हमें द्रव्यों के प्रभावों का भेद देखने के लिए मिलता है, उसको हम विस्तार से देखना आवश्यक है, जिसको हम आगे के सत्र में देखेंगे। किसी को अभी तक आज के सत्र में कोई अगर आशंका हो तो यहाँ पे मेरे सामने रख सकते हैं, अन्यथा इस सत्र का समापन हम इसके बाद करेंगे। तो अगर किसी को कोई शंका हो तो अभी मुझे पूछ लीजिएगा।